नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज की इस और नई video में। दोस्तों, इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने किसी प्रकार का दो पहिया वाहन, अपना मोटरसाइकिल आपने अपना फाइनेंस किया हुआ है तो उसका जो फाइनेंस है, लोन की जानकारी, अपना कितना पेंडिंग ईएमआई है और उसमें कितना आपने जमा किया हुआ है एवं कितना रह गया है, हम कितना मंथली पे आउट वहाँ पर कर रहे हैं और कितना आपका किस्त वहाँ पर जमा हुई है, इन सब के बारे में इस video में हम आपको कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो बने रहिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है उत्तम और आप देख रहे हैं YouTube channel tech Viva. Channel पर नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक करें, जिससे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अगर आप जब भी कोई वाहन परचेस करते हैं तो आपको अपना लोन का लोन अमाउंट नंबर जो होता है, लोन अकाउंट नंबर, और उसमें एक होता है एप्लीकेशन नंबर, तो आपको दोनों में से किसी प्रकार का एक का ज़रूरत पड़ता है तो वो है पेपर आप अपने साथ में रख लीजिए, जिससे आपको ज़रूरत पड़ने पर आप उसको फिल कर सकें। तो आपको बताते हैं कि कैसे आपको अपनी जो लोन की जानकारी है, ईएमआई डिटेल आप कैसे निकाल सकते हैं, लोन का पेंडिंग अमाउंट कितना है अभी और आप मंथली कितना पे आउट कर रहे हैं, इन सब के बारे में कैसे आपको पता करना है। तो चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और वहाँ पर आपको लाइव बताते हैं कि कैसे आपको प्राप्त करनी है ये सब जानकारी। video पसंद आ रहा हो तो video को लाइक ज़रूर अभी से कर दें और सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को ऐसे ही और नॉलेजेबल video देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। किसी भी bike का EMI, loan detail, finance पता करने के लिए आपको अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया हूँ। ओपन करने के बाद में यहाँ आपको सर्च बार में सर्च करना है हीरो फिनकॉर्प, ये लिख के आपको सर्च कर देना है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है हीरो फिनकॉर्प, ये आपको सर्च कर देना है आपको अपने मोबाइल में। इसके बाद में आपको यहाँ पर हीरो फिनकॉर्प की जो ऑफिशियल वेबसाइट है आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, नीचे की तरफ जाएंगे तो आपको यहाँ पर हीरो फिनकॉर्प जो है वो आपको मिल जाता है, EMI loan online payment Hero Fincorp, ये सबको आपको लिखा दिखाई दे रहा है। इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है आपको अपने मोबाइल में। इसके बाद में कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं e wallet, internet, bank connection, cash card, यहाँ पर वगैरह वगैरह आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको थ्री डॉट वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर और प्रकार के ऑप्शन यहाँ पर कई प्रकार के दिखाई देंगे, जैसे about us, products, career, reaches, blog, investor, C S R and customer section. तो आपको सिंपली अपना ईएमआई या फिर लोन डिटेल पता करने के लिए आपको सेक्शन कंट्रोल जो सेक्शन वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है कस्टमर सेक्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर जो नीचे वाला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है कॉरपोरेट वाला, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन और आ जाएंगे। तो आपको सिंपली यहाँ पर यहाँ पर बिल डिस्काउंट पोर्टल पर क्लिक ना करके आपको नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जहाँ पे लिखा हुआ है पे ऑनलाइन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर नया ऑप्शन हो जाएगा, पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर जो भी आपका बैंक रहेगा, जो भी आपने बैंक बताया होगा, दिया होगा, उसे आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप अदर पे भी क्लिक कर सकते हैं या फिर आप किसी भी बैंक को सिलेक्ट कर लीजिए। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सिलेक्ट कर लिया हूँ। इसके बाद में आपको पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है pay your EMI simple three step. तो लेकिन आपको यहाँ पर कोई भी ईएमआई को पे नहीं करना है, आपको सिंपली नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पर enter your loan account number और एप्लीकेशन आईडी। तो मैंने पहले ही आपको बताया हुआ है कि आप अपना जो लोन अमाउंट का जो सॉरी लोन कराते समय जो आपको पे, लोन पेपर मिले हुए हैं तो उनमें आपको लोन अकाउंट नंबर और एप्लीकेशन आईडी मिलती है। तो आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं लोन एप्लीकेशन नंबर नहीं है मेरे पास, मैंने नहीं डाला हुआ है, तो मैं डालता हूँ यहाँ पर एप्लीकेशन आईडी। तो यहाँ पर एप्लीकेशन आईडी हो गया। इसके बाद आपको यहाँ पर फिल करना है और इसके बाद आपको नीचे यहाँ पर जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इस कैप्चा को यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ अपना application ID. Loan application number डालने के बाद में मैं यहाँ पर इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल कर देता हूँ। इसके बाद में आपको यहाँ पर एक मार्क करना है जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो मार्क है I have read understood, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो ये मैंने सबमिट कर दिया। सबमिट करने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं loan amount is already closed cancelled. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मेरा लोन का अमाउंट है वो ऑलरेडी यहाँ पर फिल हो चुका है, मतलब यहाँ पर लोन पूरा मुक्त हो चुकी है। जो भी लोन थी इस गाड़ी पर, जो भी गाड़ी का मैंने यहाँ पर सर्च किया हुआ है उसका जो लोन है वो यहाँ पर सक्सेसफुल यहाँ पर सबमिट हो चुका है। यहाँ पर कोई प्रकार का कोई बकाया राशि लोन का नहीं है, इसलिए यहाँ पर लोन अकाउंट नंबर जो है वो ऑलरेडी क्लोज्ड दिखाई दे रहा है। अगर यहाँ पर मेरा कुछ भी पेंडिंग होता तो यहाँ पर शो हो जाता, लेकिन ऑलरेडी यहाँ पर जो है लोन क्लोज हो चुकी है सक्सेसफुली और इसका कोई भी पैसा यहाँ पर लोन का बकाया नहीं है। अगर बकाया होता तो आप यहाँ पर देख सकते थे। दोस्तों इस तरीके से आप अपने यहाँ पर चेक कर सकते हैं। फिलहाल इस गाड़ी पर कोई भी लोन नहीं है तो यहाँ पर कुछ भी शो नहीं हो रहा है, लेकिन प्रोसेस यही है। आप इस तरीके से चेक करेंगे तो आपकी ईएमआई लोन डिटेल सारी जानकारी यहाँ पर प्राप्त कर पाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आपने जाना कि कैसे आपको अपनी लोन की ईएमआई जानकारी प्राप्त करनी है। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आप किसी नेक्स्ट video में।